Hello friends, आज हम इस ड्रेस को बनाएंगे और फर्स्ट पार्ट में मैंने आपको इसका ब्लाउज़ सिखाया है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड है, वहाँ से चेक करके आप इसका फर्स्ट पार्ट देख सकते हैं। इस पार्ट में आपको साड़ी की फुल कटिंग स्टिचिंग सीखने को मिलेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट पार्ट में मैंने आपको बताया था मटेरियल की क्वांटिटी। नेट टोटल 2 मीटर लिया है और ये वाला कपड़ा viscous crepe है जो कि 7 मीटर लिया है। टोटल फैब्रिक कितना यूज़ हो रहा है साड़ी में वो मैं आपको स्क्रीन पर मेंशन कर रही हूँ। सबसे पहले हम साड़ी का ये वाला पार्ट बनाएंगे थाई तक का। तो यहाँ पे आपको कपड़े की सिंगल लेयर लेनी है और इसे सेंटर से फोल्ड करना है। ये मैंने viscous crepe फैब्रिक ही लिया है क्योंकि ये हमारा नेट के नीचे आएगा। सेम इसी तरह से इसके ऊपर एक लेयर और रख देंगे। फ्रंट और बैक पार्ट दोनों एक साथ कट रहे हैं, इसलिए आपको अपने कमर से नी की लेंथ लेनी है और जहाँ तक आपकी नी आती है वहाँ से लगभग थोड़ा सा ऊपर के लिए ही नाप लेना है, लगभग 2 से 2.5 इंच ऊपर के ही लिए ही नापना है। तो मेरे मेज़रमेंट में नाप है टोटल 17 इंच इंक्लूडिंग बेल्ट, बेल्ट मिला के नाप है 17 इंच। तो हम यहाँ पे बेल्ट के लिए भी कोई भी माइनस नहीं कर रहे हैं मार्जिन। जो 17 इंच लेंथ है वो मैंने पूरा ही लेंथ यहाँ पे नाप लिया है और कपड़ा निकाल लिया है। फिर 17 का इस तरह से आधा कर देंगे और इसके आधे पे एक निशान लगा देना है। यहाँ पे फुल हिप राउंड आपको नापना है। तो मेरे मेज़रमेंट में फुल हिप राउंड है 40 इंच। आपको अपना हिप राउंड थोड़ा सा लूजिंग के साथ ही नापना है। मान लीजिए आपका पूरा जो फिक्स नाप है वो आता है 39 इंच, जिसमें आप लगभग 1 इंच की लूजिंग रखें। तो यहाँ पे मेरा थोड़ा सा लूजिंग के साथ 40 है, जिसका चौथाई भाग 10 इंच हुआ। यहाँ से 10 पे लगाएंगे। सेम यहाँ से आपको जहाँ तक अपने अपनी लेंथ नापी हो वहाँ का नाप लेना है। तो मैंने नी से थोड़ा सा ऊपर का नाप लिया था, तो वहाँ पे मेरी जो यहाँ पे गोलाई आ रही है वो आ रही है 36 इंच। 36 का चौथाई भाग हुआ 9, तो यहाँ से 9 पे लेंगे। यहाँ पे भी आपको लगभग 1 इंच की लूजिंग रखनी है। ये वाला निशान ऊपर तक सीधा कर देंगे। आपको कर्व स्केल लेनी है, फिर इसको इस निशान से यहाँ तक रखना है और इससे शेप देना है। फिर यहाँ से आगे के लिए मैं करीब 2 इंच का मार्जिन रख रही हूँ। इसमें आपको मार्जिन ज़रूर रखना है, जिससे अगर आप लूजिंग देना चाहें तो आपके पास मार्जिन होना चाहिए।
अब इसको सेंटर से फोल्ड कर देंगे, यहाँ पे कट लगा देंगे एक। ये देखिए लाइन बन गई है। यहाँ पे ही आपको प्लेट डालनी है। यहाँ से चार इंच तक प्लेट डालेंगे। अब मैं आपको इसमें एक चीज़ बता देती हूँ, जैसे कि लेंथ हमने जितनी थी फुल सत्रह ही रखी है, तो इसमें आधा इंच सीम अलाउंस का यहाँ से जाएगा, आधा इंच सीम अलाउंस का यहाँ से जाएगा, तो ये मार्जिन हमारा एक इंच लेंथ में कम हो जाएगा। एक इंच की ही ऊपर के लिए बेल्ट लगा देंगे तो वो उसमें कवर हो जाएगा। अब यहाँ से आपको अपनी कमर का चौथाई भाग लेना है। तो कमर है मेरी इसमें चौंतीस इंच, जिसका चौथाई भाग हुआ साढ़े आठ इंच। यहाँ से साढ़े आठ पे लगाया पहले, फिर यहाँ से हम नाप लेंगे कितना मार्जिन बच रहा है। तो ये लगभग पौने दो इंच का मार्जिन बच रहा है। पौने दो इंच को इस तरह से आधा कर देंगे। यहाँ पे रखा पौने दो इंच इस पॉइंट पे, यहाँ से ये निशान हमने लगा दिया, फिर यहाँ से यहाँ से पौने दो इंच पे लगा देंगे। ये मार्जिन प्लेट में कवर हो जाएगा, ये इतना दब जाएगा। तो यहाँ से देखिए ये मार्जिन हमारा बच रहा है सवा पाँच इंच। फिर सवा पाँच इंच हम इस निशान से छोड़ के नापेंगे, ऐसे इस निशान पे लगा देंगे। तो ये देखिए यहाँ पे हमारा साढ़े आठ इंच आ गया। तो ये हमारी जो कमर की नाप है वो फिक्स आ जाएगी। यहाँ पे टक्स लगा देंगे। अब बिल्कुल इसी के बराबर आपको नेट कट करना है। नेट इसके बराबर मैंने कट करके साइड से सिलाई लगा के अटैच कर दिया है और प्लेट वाले जगह पे सिलाई डाल देनी है। अब दोनों कट को ऐसे बराबर मिलाएंगे, जहाँ तक निशान लगाया है वहाँ तक प्लेट डाल देंगे। सेम इसी तरह से इसकी दूसरी प्लेट भी बनानी है। सेम ऐसे दूसरी प्लेट बना दी है और बिल्कुल इसी तरह से इसका दूसरा पैटर्न भी बना लेना है। अब आपको यहाँ पे ब्लाउज़ वाली जिप लेनी है। इस तरफ इसको अटैच करेंगे। जिस तरफ देखिए हमारा पल्ला अटैच होगा उसी तरफ ये जिप लगेगी। तो ये जिप यहाँ से ऐसे रख देंगे। ये जिप यहाँ तक ही आ रही है, तो यहाँ से लगभग इतना एक से सवा इंच का मार्जिन लेके इतना ऊपर निशान लगाना है एक। अब इस तरफ से आपको अपनी फिटिंग की सिलाई लगानी है। जितना मार्जिन हमने उधर रखा है उतना ही इधर मार्जिन लेके यहाँ पे फिटिंग की सिलाई लगा देंगे।
और इस तरफ से यहाँ से लेके इस पॉइंट तक सिलाई लगाएंगे। तो इस तरफ से इतना मार्जिन खुला रखा है और यहाँ पे सब सिलाई लगा दी है फिटिंग की। बस आपको ऊपर से थोड़ा मार्जिन खुला रखना है, बेल्ट क्योंकि लगाएंगे पहले, उसके बाद हम ये वाली सिलाई कंप्लीट कर देंगे। अब इस तरफ ही हमारा पल्ला अटैच होगा, तो पहले हम पल्ला अपना अटैच करेंगे। तो ये मैंने पल्ले के लिए कपड़ा निकाल लिया है। ये कपड़ा मैंने लगभग सवा तीन मीटर की अर्ज़ में निकाला है। इस कपड़े का जो अर्ज़ है वो पूरा सवा तीन मीटर का है। और आपको क्या करना है, यहाँ से देखिए, ये जो कपड़े में किनारी बनी हुई है, ये किनारी हम कट कर देंगे। इस तरह से ये किनारी दोनों तरफ से निकालनी है। देखिए इस तरफ से भी निकाल दी और इसका जो दूसरा हिस्सा है इधर से भी कट करनी है। ऐसे ये पूरी किनारी कट कर देंगे और जब आप किनारी ये पूरी निकाल देंगे उसके बाद इसमें फ्रेंड्स आप ऐसे इसमें पीको कर दें। इस तरह से पीको कर लेंगे, इस तरफ करेंगे और इस तरफ करेंगे और इसकी एक साइड कर देंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे मैंने फ्रेंड्स ओवरलॉक करने की बजाय फैब्रिक को नॉर्मल फोल्ड करा है। इधर जो बॉटम पे रहेगा पल्ले के साइड उधर फोल्ड करा है और ये दोनों तरफ फोल्ड कर दिया है। जिस तरफ से ये कमर पे अटैच होगा उस तरफ से फोल्ड नहीं किया है। आपको देखिए यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे आपको नॉर्मल इस तरह से प्लेट्स बनानी है और ये प्लेट्स आपको इस तरह पतली पतली सी बना देनी है। ऐसे प्लेट्स बना के एक सिलाई डाल देंगे। तो यहाँ पे ऐसी प्लेट्स बनानी है और ज़्यादा चौड़ी आपको प्लेट्स नहीं बनानी है। फिर ऊपर वाला हिस्सा लेना है और जिस तरफ से हमने जिप के लिए खुला रखा है ये चीज़ देखिए इस वाले हिस्से पे अटैच होगी, नीचे वाले हिस्से पे। तो इसको हम यहाँ पे ऐसे रख देंगे और पहले इसमें एक सिलाई लगा देंगे। ये पल्ला यहाँ पे अटैच हो गया है। अब यहाँ पे आपको जिप लगानी है। अब मैं इसमें आपको जिप लगाना बताऊंगी। तो इसमें जिप लगाने से पहले क्या करेंगे, जो ये फिटिंग का निशान लगा हुआ है यही सेम फिटिंग का निशान आपको सीधी तरफ लगा देना है, जिससे आपको जिप कहाँ पे लगानी है ये आपको अंदाज़ा मिलता रहेगा। यही चीज़ सेम इस तरफ भी कर देंगे। इस जिप को उल्टी तरफ से रखेंगे, इसको इस वाले निशान से बिल्कुल बराबर मिलाते हुए रखा और पहले इसके किनारे से सिलाई लगाएंगे यहाँ से।
यहाँ से इसको देखिए ऐसे बराबर खोल दिया और इसी निशान पे ऐसे रखते जाएंगे, ये सिलाई कंप्लीट कर देंगे। अब ये वाली जिप पूरी ऐसे खोल देंगे और इसके बिल्कुल किनारे से सिलाई लगाएंगे। अब यहाँ पे बिल्कुल जिप के किनारे से सिलाई लगानी है। यहाँ पे आपको सिलाई लॉक करके उतार देनी है। अब ये जिप आपको इधर से यहाँ पे घुमा लेनी है, इस तरफ के लिए घुमा देनी है। अब यहाँ पे निशान लगा हुआ है, मैं इसे हल्का सा डार्क कर दे रही हूँ। अब इसको बिल्कुल बराबर से पहले मिला लेंगे, ऊपर तक ये बिल्कुल बराबर मिलनी चाहिए। तो यहाँ पे देखिए ये हमारी बिल्कुल बराबर आ रही है। अब इसमें भी पहले इधर से किनारे से सिलाई लगाएंगे, यहाँ से। इस तरफ से भी जिप को ऐसे खोल देंगे और इसके किनारे से सिलाई लगाएंगे। अब यहाँ से जिप का लॉक ऊपर के लिए निकाल देंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स कितनी फिनिशिंग के साथ जिप अटैच हो गई है, बिल्कुल भी जिप दिखाई नहीं दे रही है ऐसे खींचने पे। तो ये यहाँ तक बिल्कुल तैयार है। अब इसमें बेल्ट लगाएंगे। तो बेल्ट के लिए मैंने कैनवास को कपड़े के ऊपर चिपका दिया है और पहले आपको देखिए लाइनिंग से तीन इंच चौड़ा कपड़ा कट कर लेना है। मैंने सीधी पट्टी कट करी है। फिर यहाँ से आधे इंच का मार्जिन छोड़ते हुए, यहाँ से देखिए आधे इंच का मार्जिन छोड़ते हुए एक इंच चौड़ी कैनवास कट करके इस पर चिपका दी है। फिर ये कपड़ा ऐसे पलट के इसके ऊपर से प्रेस कर दी है और ये बेल्ट ऐसे करके मैंने इसके ऊपर से प्रेस कर दी है, जिससे बहुत अच्छी फिनिशिंग के साथ ये अटैच होगी। इसी के चौड़ी, बिल्कुल इसी के बराबर आपको नेट भी कट करनी है और नेट को हम इसके ऊपर रखते हुए ही सिलाई लगाएंगे इस तरह से। देखिए जब हम ये वाला मार्जिन खोल देंगे तो ये बिल्कुल इसी के बराबर है। इस तरह से ये बिल्कुल बराबर है। अब इसको अटैच कर देंगे। आपको बेल्ट मैं सीधी तरफ अटैच करना बताऊंगी। जिस तरफ आपने पल्ला अटैच किया है ये बैक साइड में जाएगा, तो फ्रंट की बेल्ट आपको अटैच करना बता रहे हैं। और इस तरफ से तो मैंने आपको बताया था ऊपर की थोड़ी सी सिलाई खोल रखी है यहाँ पे।
ये बेल्ट हमें लेनी है और इसको देखिए ये कैनवास वाला हिस्सा नीचे के लिए रखना है और इसको यहाँ पे ऐसे बराबर रखेंगे और इधर से यहाँ से इसको रख देंगे ऐसे। अब आधे इंच का मार्जिन लेके सिलाई लगा रहे हैं। ये जो चैन लगी है यहाँ से इसको ऐसे मोड़ देंगे, ये ऐसे आना चाहिए। पहले तो फ्रेंड्स एक सिलाई बैक साइड में यहाँ से भी डाल देंगे। अब यहाँ से ये कपड़ा तो हमने फोल्ड करके प्रेस लगा ली थी तो ये फिक्स हो गया है। नेट को भी इसके ऊपर से फोल्ड कर देंगे और फोल्ड करके ये देखिए इसी के ऊपर आएगा जो हमने पहले सिलाई लगाई है जिससे सब कवर हो गया है। अब ऊपर से सिलाई लगाएंगे। इस तरफ से इसको आधा इंच फोल्ड कर देंगे। ये बेल्ट इस तरह से लग गई है। अब इसकी बैक साइड में भी बेल्ट लगा देंगे। फ्रंट इसमें इस तरफ से इसका हिस्सा बंद किया था। बैक साइड में देखिए जिप के बिल्कुल लेवल में ही बेल्ट अटैच करनी है और इस तरफ से जो इसका हिस्सा आएगा वो बंद कर देना है। फिर इधर से जो खुला हिस्सा था वहाँ पे फिटिंग की सिलाई लगा दी है। अगर आपको लूज़ करना हो तो बाद में लूज़ हो सकता है ये, इसलिए हमने ऐसा किया है। अब ये ऊपर तक ये वाला हिस्सा रेडी है। अब इसका फ्लेयर बनाएंगे। तो यहाँ पे मेरे पास करीब सवा तीन मीटर का कपड़ा है। सात मीटर कपड़ा लिया था जिसमें घेरे के लिए सिर्फ सवा तीन मीटर कपड़ा बचा है। तो ये इतना कपड़ा ठीक है, इसमें बहुत अच्छा फ्लेयर निकल आएगा। और मेरे पास देखिए कुछ कट पीस ही बचे हुए हैं सात मीटर कपड़े में। तो आपका फ्रिल साड़ी में पूरा सात मीटर कपड़ा यूज़ हुआ है। तो आप सात मीटर कपड़ा लें, उसमें आपकी ये साड़ी आराम से बन जाएगी। अब आपको क्या करना है, इस कपड़े को सिंपल फोल्ड कर देंगे।
पहले मैं इसको डबल फोल्ड कर रही हूँ। जैसे हम नॉर्मल कपड़े की तय बनाते हैं सेम वैसे ही फोल्ड करना है। अभी इसको देखिए डबल किया, अब यहाँ से ही इसको हम एक बार और फोल्ड कर देंगे तो ये कपड़ा हमारा फोर फोल्ड हो जाएगा। कपड़े को बिल्कुल बराबर से बिछा दिया है। इस तरफ से देखिए कपड़ा बिल्कुल बराबर से बिछा हुआ है और इधर से फैब्रिक का फोल्डेड साइड है। तो इस तरफ से हम अपने यहाँ की जो हमारी ये नी नी की गोलाई है उसकी मार्किंग करेंगे। तो यहाँ से नी की गोलाई है टोटल 36 इंच। 36 का आपको चौथाई भाग लेना है क्योंकि कपड़ा हमारा फोर लेयर में रखा है। यहाँ से देखिए एक, दो, तीन और चार, चार लेयर में है तो आपको 36 का चौथाई लेंगे, हो जाएगा 9 इंच। 9 इंच हम इस तरह से गोलाई में नापेंगे, जहाँ पे हमें 9 इंच मिल रहा है वहाँ पे निशान लगाएंगे। इसमें मैं हल्का सा खींच के ही निशान लगाऊंगी, मतलब बिल्कुल परफेक्ट 9 नहीं नापेंगे क्योंकि जब ये कपड़ा हमारा बहुत ही सिल्की है और इसको खोलेंगे तो गोलाई में कपड़ा काफ़ी बढ़ जाता है, तो इसलिए हल्का सा खींच के ही लगाएंगे। इसकी यहाँ तक लेंथ नाप रहे हैं, ये देखिए साढ़े पाँच आ रही है, तो साढ़े पाँच इंच यहाँ से भी लगा देंगे नाप के। पूरी गोलाई में साढ़े पाँच इंच की लेंथ नापते हुए निशान लगाना है। फ्रेंड्स, मैं आपको बहुत अच्छे से समझाने की कोशिश कर रही हूँ। I hope अगर ये वीडियो आपके लिए थोड़ा सा भी हेल्पफुल हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। इस निशान पे कटिंग कर दें। मैंने यहाँ पे हल्का सा कम करके ही कटिंग करी है क्योंकि देखिए जब हम इसको खोलेंगे तो ये बिल्कुल परफेक्ट आएगा। अब यहाँ से आपको अपनी साड़ी की फुल लेंथ लेनी है, तो मेरे मेज़रमेंट में फुल लेंथ रहेगी 40 इंच। हमने ऊपर का पार्ट 17 इंच की लेंथ में कट किया है, तो 17 इंच लेंथ यहाँ से निकालते हुए नापेंगे। 40 इंच लेंथ देखिए हमारी वहाँ पे आ रही है, तो यहाँ पे हम निशान लगाएंगे। यहाँ से 17 इंच छोड़ते हुए यहाँ से 40 इंच पे लगा देंगे निशान। और फ्रेंड्स इसमें लगभग 2 इंच सीम अलाउंस का लेंगे, तो यहाँ पे देखिए मेरा बयालीस इंच बिल्कुल परफेक्ट आ रहा है। 40 इंच देखिए निशान लगा है मैंने यहाँ पे, यहाँ से देखिए 40 इंच और लगभग डेढ़ से 2 इंच सीम अलाउंस का लेंगे। जितना भी एक्स्ट्रा मार्जिन जाएगा सीम अलाउंस में वो सारा हम अंदर के लिए दबा देंगे। तो यहाँ पे मैं लगभग 2 इंच सीम अलाउंस का ले रही हूँ, वो मैं अभी आपको एक्सप्लेन भी कर देती हूँ किस लिए लिया है। यहाँ से आपको नीचे घेरे में हम फोल्डिंग वाली कैन लगाएंगे, तो फोल्डिंग वाली कैन की चौड़ाई देखिए लगभग 1 इंच है, तो एक की जगह मैंने 2 इंच लिया है मार्जिन सीम अलाउंस का। वैसे तो आधा से पौन इंच मार्जिन सीम अलाउंस में दबेगा, तो सिर्फ मैंने 2 पॉइंट एक्स्ट्रा दबा लिया है। जो भी एक्स्ट्रा मार्जिन होगा वो मैं अंदर के लिए दबा दूंगी, तो इसलिए यहाँ से सत्रह इंच लेंथ निकाली और जहाँ पे हमें चालीस इंच मिल रही है पहले वहाँ पे निशान लगाया, फिर दो इंच एक्स्ट्रा लिया। तो यहाँ से बयालीस इंच मैं नाप रही हूँ। बयालीस इंच पे ही मेरा कपड़ा फोल्ड है। अब देखिए फ्रेंड्स, इस कटिंग से वहाँ तक की लेंथ आ रही है पच्चीस इंच। तो पच्चीस इंच की गोलाई पूरे कपड़े पे नापेंगे। अब सेम निशान पे कटिंग करना है। अब देखिए फ्रेंड्स, साइड से कटिंग में इतना कपड़ा एक्स्ट्रा बचा है, तो ये कपड़ा हमारा काफ़ी यूज़ हो सकता है। मैंने तो आपको मतलब कटिंग करना सिखाया है, तो मैं पहले घेर नहीं निकाल सकती थी, लेकिन आप अंदाज़ा लगा सकते हैं जो आपने इसके ऊपर का पार्ट बनाया है और अपना ब्लाउज़ बनाया है उसके लिए आप ये साइड की कटिंग से कपड़ा निकाल सकते हैं। तो आपका लगभग एक से डेढ़ मीटर कपड़ा बच जाएगा। तो आपको सिर्फ छः मीटर सॉरी पाँच साढ़े पाँच मीटर कपड़ा ही लेना पड़ेगा। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, लेकिन मैं ऐसा नहीं कर सकती थी क्योंकि आपको समझ में नहीं आता फिर। तो अभी तो ये हमारी कटिंग हो गई है, अब इसको खोल लेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, ये दोनों तरफ से खुला हुआ है, इस तरफ से भी खुला है और इस तरफ से भी खुला है इधर से। तो पहले आपको यहाँ से इसको अटैच कर देना है दोनों तरफ से। अब नीचे के घेरे में इसको लगाएंगे, तो यहाँ से आपको सिंगल लेयर लेनी है और ये देखिए इसका सीधा उल्टा साइड है, आपको ये सीधी साइड से रखना है पहले। फिर ये फोल्डिंग वाली कैनवास इस तरह से रख रहे हैं। देखिए यहाँ से कपड़ा बिल्कुल बराबर लिया है, क्योंकि हमने सिलाई के लिए दो इंच मार्जिन लिया था और ये एक इंच की है, तो यहाँ से बिल्कुल मैं बराबर ही रख रही हूँ। दो इंच मार्जिन हमें दबाना है। अब इसको नीचे से बराबर मिलाते जाएंगे और सिलाई लगाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इतना मार्जिन दब रहा है बिल्कुल बराबर से। तो ऐसे पूरे घेरे में पहले इसको लगा देंगे इसी तरह से। पूरे में इसको घुमाते हुए लाए हैं और ये देखिए जहाँ से हमने स्टार्ट करी थी वहाँ पर ही आ गई है। तो पहले यहाँ तक इसको कंप्लीट कर लेते हैं। यहाँ से देखिए इसको थोड़ा सा इसके ऊपर चढ़ा के अटैच कर देंगे, लगभग इतना एक्स्ट्रा लेके कट कर देंगे।
अब इसको यहाँ से ही घुमा लेंगे। तो अब देखिए ये इसका उल्टा साइड है, अभी हमने सीधी तरफ से लगाई थी। इसको यहाँ से ही नीचे के लिए मोड़ देंगे। देखिए बिल्कुल बराबर मुड़ा है। फिर इसे एक बार और इस तरह फोल्ड कर देंगे। अब इसमें यहाँ से सिलाई लगाएंगे। अच्छे से कवर करते हुए सिलाई लगा देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से इसको अटैच करेंगे और बैक साइड में बिल्कुल भी झोल नहीं आनी चाहिए, तो इसको बराबर से ऐसे पलट देंगे। पूरे में इसको फोल्ड कर दिया है और अब ये वाला मेन घेर हमारा तैयार है। अब इसको भी साइड कर देंगे। ये टाफ्टा कपड़ा है, ये डेढ़ मीटर लिया है। ये थोड़ा सा कपड़ा कड़ा टाइप का होता है जिससे फ्लेयर अच्छा आता है। तो नेट के नीचे जो लेयर जाएगी उसके लिए ये कपड़ा लेना है आपको टाफ्टा, और इसे सेंटर से फोल्ड कर देंगे। इस कपड़े का अर्ज़ काफ़ी ज़्यादा होता है फ्रेंड्स। इसे फिर एक बार और सेंटर से फोल्ड करेंगे और इस तरह से स्क्वायर शेप में रखेंगे। फैब्रिक के फोल्डेड साइड पे जो हमारी नी की गोलाई है वहाँ की मार्किंग करेंगे। तो उसकी हमने गोलाई अभी आपको पहली लेयर में नाप के बताई थी नौ इंच, छत्तीस का चौथाई भाग नौ इंच। तो इस तरह से इसमें भी नौ इंच ऐसे गोलाई नापेंगे और जहाँ पे हमें नौ इंच मिल रहा है वहाँ पे निशान लगा देंगे। फिर इसकी यहाँ से लेंथ नाप लेंगे, तो ये लेंथ आ रही है पाँच इंच, इस तरफ से भी पाँच इंच लेंथ नापते हुए निशान लगाएंगे। अब इस निशान पे कटिंग कर दें। मेन लेयर की इस कटिंग से वहाँ तक लेंथ नापी थी हमने पच्चीस इंच, इसमें सिर्फ आधा इंच माइनस कर देंगे जिससे ये वाली लेयर नीचे से मेन लेयर से बाहर ना निकले, तो सिर्फ आधा इंच माइनस कर देंगे। यहाँ से साढ़े चौबीस पे निशान लगाएंगे। यहाँ से आपको आराम से दिखाई देगा। तो इस कटिंग से मैं साढ़े चौबीस इंच लेंथ नाप लूँगी। इस पे कटिंग कर देंगे। अब इस कटिंग को ऐसे आगे के लिए बढ़ा लेंगे और अंदाजे से कटिंग कर दे रहे हैं।
यहाँ पे इसको पूरा ऐसे खोल देंगे तो यहाँ पे इसकी लंबाई नापेंगे। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, इसकी लेंथ छोटी है, ये सिर्फ 22 इंच आ रही है, तो यहाँ पे हमारा जॉइंट लगेगा। तो उसके लिए क्या करेंगे, साइड से कटिंग में जो ये कपड़ा बचा है यहाँ से इस पे जॉइंट लगा देंगे। इस पे हम आधा इंच का मार्जिन लेंगे सीम अलाउंस का दबाने के लिए, और यहाँ से ये वाला कपड़ा इस तरह रखेंगे, इस तरह रखेंगे, ये वाला मार्जिन ऐसे रखना है। अब सिंपल इस कटिंग से साढ़े चौबीस इंच लेंथ नाप लेंगे, यहाँ पे आ रही है। अब यहाँ से इसमें शेप देंगे, इसकी कटिंग कर देंगे। यहाँ पे पहले ये दोनों पीस जो हैं उसको सेंटर से सिल देंगे, क्योंकि ये कपड़ा सेंटर से अटैच है, तो इसको पहले सेंटर से सिल देंगे ये दोनों पीस। और फिर जब इसको सेंटर से सिल सिल देंगे तो एक लेयर इस तरफ अटैच हो जाएगी और इसका दूसरा पीस यहाँ अटैच हो जाएगा, तो ये बिल्कुल कवर हो जाएगा। और जब आप ये जॉइंट लगा देंगे इसमें, उसके बाद इसमें भी नीचे से फोल्डिंग वाली कैन पूरे में लगानी है, जैसे मैंने आपको फर्स्ट लेयर में बताया था। और इसमें नीचे से वॉल्यूम देने के लिए मैंने प्लेन नेट लिया है, ये मैंने ढाई मीटर लिया है और इसको सिंपल यहाँ से फोल्ड करके रखा है। जिनका ये ड्रेस है उनको वॉल्यूम देने के लिए बहुत हैवी नहीं करना है ड्रेस। वैसे तो इसकी कैन भी अटैच कर सकते थे, लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया हैवी नहीं करना है ड्रेस, तो आप प्लेन नेट लगा के भी इसका वॉल्यूम बढ़ा सकते हैं। तो नेट मैंने ढाई मीटर लिया है और तय करके रखा है इसको। और आप इसका देख सकते हैं अर्ज कितना ज़्यादा है। देखिए फ्रेंड्स, आप इसका अर्ज देखिए बहुत ज़्यादा है। तो अभी हम इसकी सिंपली कटिंग करेंगे। साइड से नेट की जो किनारी बनी होती है इसको पहले निकाल देंगे। अब हमारे ड्रेस की फुल लेंथ है चालीस इंच, जिसमें सत्रह इंच टॉप पार्ट की लेंथ निकाल देंगे तो हमें घेरे की लेंथ चाहिए तेईस इंच। तेईस को आधा आधा कर देंगे तो हो जाएगा साढ़े ग्यारह इंच। साढ़े ग्यारह में एक इंच सीम अलाउंस का लेंगे तो यहाँ से साढ़े बारह इंच लेंथ नापेंगे, यहाँ पे निशान लगाएंगे। अब इस निशान को सीधा कर देंगे और यहाँ पे इसकी कटिंग करेंगे। अब देखिए ये नेट मैंने आपको बताया ढाई मीटर है, ढाई मीटर की अभी एक लेयर निकली है। अब इसको हम आगे के लिए बढ़ा लेंगे और फिर से सेम, फिर से यहाँ से साढ़े बारह इंच लंबाई नाप लेंगे, इसकी कटिंग कर देंगे। तो ये हमारी दूसरी लेयर निकल आई। अभी भी नेट इसमें है तो फिर से हम सेम लेंथ नापेंगे, यहाँ से साढ़े बारह इंच, और इसको भी सीधा करके कट कर देंगे।
अभी इसमें एक लेयर और निकल आएगी, तो यहाँ से फिर से साढ़े बारह इंच नाप लेंगे और इसकी कटिंग कर देंगे। तो ये एक, दो, तीन और चार, चार लेयर हमारे पास निकल आई है। अब इसको हम दो लेयर में डिवाइड करेंगे, एक ऊपर लगाएंगे, एक नीचे लगाएंगे। तो पहले इसमें हम नॉर्मली फ्रिल बनाएंगे। तो उसके लिए सबसे पहले आप फ्रेंड्स सभी लेयर को आपस में अटैच कर दें। यहाँ पे इसको इस तरह से यहाँ से जॉइंट लगा देंगे और सभी लेयर अटैच करनी है। अब नेट की आपको सिंगल लेयर लेनी है और इस तरह से इसमें गैदर बनानी है। जैसे ये गैदर बना रहे हैं ऐसे पूरे में बना लेनी है। तो यहाँ पे मैंने नेट की दो लेयर तैयार कर ली है। इस वाली लेयर को ऊपर लगाएंगे और ये वाली इसके साथ यहाँ पर अटैच होगी। ये हमारा फिश कट में ड्रेस है, तो आप नीचे की तरफ से वॉल्यूम देंगे तो ऊपर वाली लेयर में सिर्फ मैंने एक से डेढ़ मीटर की ही चौड़ाई में नेट यूज़ किया है और ज़्यादा हमें वॉल्यूम नीचे देना है। तो यहाँ पर देखिए बहुत महीन महीन सी गैदर बनाई है। अब हमें क्या करना है, इसको यहाँ से मिलाते हुए अटैच कर देंगे। तो आपको ये गैदर डाल के फ्रिल बिल्कुल जितनी इसकी नीचे से चौड़ाई है उसी के बराबर तैयार करना है। तो यहाँ पे देखिए इसको मैं यहाँ तक ऐसे अटैच कर दूँगी। ये ज़्यादा है थोड़ा सा, तो इसमें पूरे में गैदर पास पास से और ऐसे करते हुए इसको अटैच कर देंगे। यहाँ से पूरा अटैच कर दिया है और साइड से देखिए जो खुला हिस्सा था इस तरफ से मैंने इसको अटैच कर दिया है और ऐसे इसकी एक नेट की स्कर्ट बन गई है। अब इसके ऊपर मेन लेयर रख देंगे और मेन लेयर की वेस्ट से मिलाते हुए यहाँ से इसको अटैच कर दें। तो यहाँ पर मैंने इसको पूरा अटैच कर दिया है नेट के साथ और हमें ये अपना ऊपर का हिस्सा लेना है, ये ऐसे रखना है। अब इस वाले हिस्से को इसके ऊपर ऐसे कर देंगे, ऐसे राउंड में मिला के ये अटैच होगा। उससे पहले फ्रेंड्स ये लाइनिंग वाली स्कर्ट जो हमने बनाई थी इसको इसके अंदर रख देंगे।
ये वाली लाइनिंग वाली जो स्कर्ट है वो आपको इसके अंदर रखनी है और अब इन तीनों को एक साथ मिलाते हुए अटैच करेंगे। ये देखिए हमारी तीनों लेयर ऐसे मिल जाएंगी बराबर से। अब इन तीनों लेयर को एक साथ मिला देंगे इस तरह और राउंड में अटैच कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने सिलाई लगा दी है और ओवरलॉक भी कर दी है। अब ये अंदर वाला जो अस्तर है इसको बाहर के लिए ले आएंगे। तो इस तरह से सिलाई लगाने से फ्रेंड्स देखिए अंदर की साइड भी कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है, कोई भी मार्जिन नहीं दिख रहा है। अब इसको यहाँ से सीधा कर देंगे। तो अब ये हमारा पूरा स्कर्ट, ये साड़ी का जो स्कर्ट है ये पूरा बनकर तैयार है। तो आपको ये कैसा लगा? और देखिए नेट की तरह हमने जो, अ, इसमें वॉल्यूम दी है उससे इसका जो वेट है वो बहुत ही लाइट वेट है और वॉल्यूम भी अच्छा खासा आ गया है, आप जैसा कि देख सकते हैं। कैन लगाने से काफ़ी ज़्यादा हार्ड हो जाता है, स्टिचिंग करने में भी प्रॉब्लम आती है और इसका जो वेट है वो भी काफ़ी, अ, बढ़ जाता है। लेकिन इस तरह से करने पे बिल्कुल लाइट वेट तैयार हुआ है। तो आप नेट का ही घेर लगाएं जिससे इसका वॉल्यूम अच्छा आएगा। फिर देखिए फ्रेंड्स, हमें इसका पल्ला यहाँ से तो हमने अटैच कर दिया था, इस तरफ से मैंने क्या किया है, आपको इसका पल्ला डमी पर रखकर बनाना होगा। अगर आपके पास डमी नहीं है तो आप किसी और के शोल्डर पे रखकर इसका पल्ला बनाएं और पल्ला बनाने के बाद आप उसे पिन से सिक्योर कर लें और बाद में सिलाई लगा दें। जैसा कि देखिए मैंने लगाई है सिलाई महीन महीन सी प्लेट्स बना के। मेरे पास भी डमी नहीं था तो मैंने किसी और के शोल्डर पे रखकर ही इसको तैयार किया है। तो इस तरह से ये ईजिली बनकर तैयार हो जाएगा आपका। और बाद में आप इसके ऊपर कुछ भी अपना, अ, जो भी आप लगाना चाहें या फिर सीक्वेंस लगाना चाहें या कोई जरकन की लेस वगैरह वो आप इस पर लगा के अटैच कर सकते हैं। तो मेरा ये ड्रेस यहाँ तक बनकर तैयार हो गया है फ्रेंड्स। और यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे आप जो पैंट वाले हुक आते हैं ना, जो पैंट में अटैच होते हैं, वो यहाँ पर अटैच कर देंगे। तो ये पूरा ड्रेस बनकर तैयार है फ्रेंड्स। I hope मेरा आज का वीडियो आपको पसंद आया हो। प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। और फर्स्ट पार्ट में मैंने आपको इसका ब्लाउज़ बनाना सिखाया है। ब्लाउज़ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड है, वहाँ से चेक करके आप इसका वीडियो देख सकते हैं। तो मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा चैनल को। मिलेंगे ऐसी और नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye. Thank you for watching guys.